दोस्तों इस समय देखा जाए तो भारत अपनी जरूरत के ज्यादातर हतियारों को स्वदेशी टेकनोलॉजी के दम पर बना कर तयार कर रहा है। लेकिन इस समय भारत के पास ऐसा कोई भी ड्रोन मौजूद नहीं है जिसकी मदद से हम दुश्मन देश के उपर हमला कर सकें। हमारी सेनाओं की इसी जरूरत को देखते हुए DRDO ने हमारी सेनाओं के लिए दो ऐसे ड्रोन को बनाना शुरू किया था जिनकी मदद से हम काफी आसानी से दुश्मन देश के उपर हमला कर सकेंगे। और इन दो ड्रोन में से पहले ड्रोन का नाम तो आर्चर होगा और जो इस ड्रोन को लेकर खबर निकल कर ये सामने आई है कि भारत अपने पहले आम ड्रोन में जल्द से जल्द हतियारों को लगा कर उन हतियारों की लाइफ फाइरिंग करेगा। आर्चर ड्रोन को हमने रुस्तम ड्रोन के बेसिस पर बना कर तयार किया है। आर्चर ड्रोन को श इस ड्रोन की उडान भरने की क्षमता केवल 12 घंटे होगी और अब DRDO की तरफ से आर्चर ड्रोन के अंदर एंटी टैंक मिसाइल को लगाने की तैयारी शुरू कर दी गई है और इस आर्चर ड्रोन के अंदर और जिस समय एंटी टैंक गाइड़ दिया जाएगा उसके बाद हमारा आर्चर ड्रोन काफी आसानी से दुश्मन देश के टैंक बंकर रनवे को तबाह कर सकेगा और अब DRDO ने इस ड्रोन के अंदर एंटी टैंक मिसाइल को लगाने की प्रोसेस को शुरू कर दिया है और आने वाले कुछी हफतों के अंदर अंदर हमको यह डेफिनेटली देखने को मिलेगा कि DRDO के द्वारा बनाए गया आर्चर ड्रोन अपनी पहली मिसाइल को दागेगा और अगर हम इस परिक्षण के दौरान सफल हो जाते हैं तो उसके बाद हमारी तीनों ही सेनाओं की तरफ से अच्छी खासी क्वांटिटी में आर्चर ड्रोन का ओर्डर भी दिया जाएगा और अब आप ही कमेंट करकर बता सकते हैं कि हमारी सेनाओं के पास आर्चर ड्रोन कितनी संख्या में मौजूद होने चाहिए इस बात का अंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं